स्थानीय बाबूराम चतुर्वेदी स्टेडियम में चल रहे सीपीएल मुकाबलों में अब टीमों के बीच में लगातार घमासान देखा जा रहा है। फाइनल मैच के पहले यानी कि सेमीफाइनल में जबरदस्त टीमों की भिड़ंत देखने को मिली, जिसमें पेप्टेक पैंथर की टीम और उदय टस्कर के बीच में जो सेमीफाइनल खेला गया उसमें पेप्टेक पैंथर की टीम ने जबरदस्त जीत हासिल की। पहले बल्लेबाजी करते हुए पेप्टेक पैंथर ने 15 ओवर में 129 रन बनाए और 130 रनों का लक्ष्य उदय टस्कर की टीम को दिया गया, लेकिन पेप्टेक पैंथर के गेंदबाजों के सामने उदय टस्कर की टीम धराशायी हो गई और मात्र 108 रन ही बना सकी। इस तरीके से पेप्टेक पैंथर की टीम अब सीपीएल के फाइनल में पहुंच गई है। कप्तान ने इस जीत के लिए अपने सभी खिलाड़ियों को श्रेय देते हुए कहा है कि निश्चित तौर पर सभी खिलाड़ियों ने जबरदस्त खेल का प्रदर्शन करते हुए फाइनल में अपनी जगह बनाई है और निश्चित तौर पर फाइनल में भी वे इसी तरह के खेल का प्रदर्शन कर ट्रॉफी जीतेंगे।
जल्दी पड़ा जो रटो।
मेरा मैच उदय टस्कर से खेला गया है। हम लोगों ने पहली बैटिंग करके 15 ओवर में 129 रन बनाए थे, जिसमें हम लोगों सामने वाली टीम को 108 रन पर रोक दिया और हम लोग 20-21 रन से मैच जीत चुके हैं। हाँ, हम लोग फाइनल में पहुंच गए हैं। अब फाइनल देखो, अभी सेमीफाइनल चल रहा है, आगे जो भी जीतेगी वो हम लोगों से फाइनल खेलेगी और हम लोगों का लक्ष्य रहेगा 15 ओवर में 100 रन टारगेट रहेगा, 100 और 110 कि उनको रोकना है। सब ज़्यादा से ज़्यादा लोग आएँ और फाइनल देखें और अब मज़ा लें, एंजॉय करें।
आज हमारा उदय टस्कर टीम से मैच था। बहुत ही अच्छी टीम थी, उन्होंने प्रदर्शन भी बहुत अच्छा किया। दोनों तरफ से अच्छा खेल खेला गया, जिसने अच्छा खेला वही जीता है। इंशाल्लाह फाइनल में पहुंचकर ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर करने की कोशिश रहेगी हम लोगों की। अगर बॉलिंग रही तो कम से कम पे रोकने की कोशिश रहेगी और इंशाल्लाह फाइनल जीतने की पूरी पूरी जिम्मेदारी मैं अपनी पूरी टीम को दूंगा।